गाइस आज जानेंगे हम asli sach. ब्रांड्स आजकल फेक मार्केटिंग कर रहे हैं 50, 100, 200 मेगापिक्सल कैमरास की, इसलिए मैंने आज ये रियलमी का नार्जो 60 प्रो लिया एंड सोचा भाई इसको कंपेयर कर लेते एक 100 मेगापिक्सल वाले फ्लैगशिप से। एंड यहाँ पे फिर हम चेक करेंगे क्या ये सही में 100 मेगापिक्सल लायक फोटोज देता है। यहाँ पे मैं कलर्स ये सब की तो बात करूंगा, बट डिटेल्स जो आपको 100 मेगापिक्सल में आनी चाहिए वो भी दूंगा। एंड साथ में मैंने एक 12 मेगापिक्सल का सैमसंग का S21 FE रखा है, एक्सिनोस वेरिएंट है ये पिछले साल वाला, ताकि हमें थोड़ा सा एक आइडिया आ सके ये 12 मेगापिक्सल इस 100 के सामने कैसा परफॉर्म कर लेता है। हेलो गाइस, मैं हूं कैफ nois tech से। शुरू करते हैं हमारी पहली फोटो से। पहली आप फोटो देख लो, S22 Ultra थोड़ा सा आपको वार्मर टोन दे रहा है बट काफी ओरिजिनल कलर्स दे रहा है। उसी की जगह जो S21 FE ये थोड़ा सा कूलर टोन में, बट यहाँ भी आपको काफी अच्छे पॉपी कलर्स देखने मिल रहे हैं। कोई भी ऐसे कलर्स को फेड नहीं किया गया या कोई गड़बड़ नहीं की गई है। इसलिए जो 100 मेगापिक्सल का कैमरा दिया उस पर ये लोग ने कलर प्रोसेसिंग के ऊपर काम ही नहीं किया है। उसी की जगह अगर मैं रियलमी का ये नार्जो 60 प्रो लाता हूँ और उसकी 100 मेगापिक्सल की फोटो, सबसे पहले तो पूरे कलर्स का कचरा कर दिया, पूरे के पूरे कलर्स एक तो फेड हो गए। स्काई का कुछ अलग कलर है, जहां पे एक्चुअली कलर होने थे वहां पे सही कलर्स डिपिक्ट नहीं कर पाया है रियलमी। इसीलिए ये जो 100 मेगापिक्सल दिया वहां पे एक्चुअली ये लोग ने कोई खास कलर के ऊपर प्रोसेसिंग के ऊपर काम ही नहीं किया। जूम करते हो आप फोटो के अंदर काफी हद तक यहाँ पे डिटेल दिखती है रियलमी के शॉट में, जो मुझे ऐसा लगा हाँ सैमसंग के S21 FE से बेटर है। And S22 Ultra of course एक फ्लैगशिप फोन है, बट ठीक है यहाँ पे डिटेल आपको डिसेंट सी देखने मिल रही है, थोड़ा सा ऑयल पेंटिंग इफेक्ट है बट ओके हम बोल सकते हैं यहाँ पे। अब आप अगली फोटो देखो, S22 Ultra तो ऑफकोर्स बेस्ट फोटो है, इसको साइड कर देते हैं। यहाँ पे आप देखो रियलमी में सन का फ्लेयर कितना ज्यादा दिख रहा है, बहुत ज्यादा सन का फ्लेयर है। एंड ये चीज के कारण कलर्स काफी ज्यादा वॉश आउट हो गए, थोड़ा सा वार्मर टोन ज्यादा ऐड कर दिया रियलमी ने। ये एक 100 मेगापिक्सल की फोटो है और लग नहीं रही है। एंड एक और शॉकिंग चीज बताऊं, जब जूम किया तो 12 मेगापिक्सल की S21 FE में ज्यादा डिटेल है कंपेयर टू रियलमी का नार्जो 60 प्रो जो 100 मेगापिक्सल में फोटो ले रहा है। ये मुझे एक बहुत ज्यादा शॉकिंग चीज लगी। अब अगली फोटो आप देखोगे, ये थोड़ा सा टफ डायनामिक रेंज वाला शॉट है। अजहर सामने खड़ा है, पीछे सन का काफी अच्छा फ्लेयर है, तो वहां पे स्काई में गड़बड़ हर फोन करेगा क्योंकि मैंने टैप अजहर के ऊपर किया था। अब यहाँ पे आप देखोगे ऑफकोर्स S22 Ultra की photo one of the best photos है, बट वहां पे भी हल्का सा स्किन के ऊपर रेडिश टोन आ रहा है, तो थोड़ा सा मुझे एक्सट्रीम लगा, मतलब थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है वहां पे S22 Ultra ने भी गड़बड़ की है। बट अगर मैं रियलमी का शॉट देखूं या सैमसंग के S21 FE का शॉट देखूं तो यहाँ पे मैंने एक चीज देखी, ये दोनों में इस बार थोड़ी सी सिमिलैरिटीज देखने मिल रही है। रियलमी मैंने एक प्रॉब्लम ये देखी, टी शर्ट का जो कलर है बहुत ही ज्यादा फीका हो गया। एक्चुअली तीनों में से किसी फोन ने भी टी शर्ट का प्रॉपर कलर नहीं दिखाया, एक्चुअल कलर ग्रीन है, थोड़ा सा ब्लू किसी ने दिखाया, किसी ने थोड़ा सा लाइट ब्लू दिखाया, बट रियलमी ने ऑलमोस्ट फीका कलर दिखाया, मतलब कलर उड़ चुका है ऐसा लग रहा है। यहाँ पे रियलमी ने फोटो तो डिसेंट लिए, बट कलर्स के मामले में ये लोग बहुत ज्यादा ही बुरा काम कर रहे हैं। प्रोसेसिंग के ऊपर, सॉफ्टवेयर के ऊपर रियलमी को काम करने की जरूरत है। अब आप नेक्स्ट वाली फोटो देखो, ये मेरी सबसे फेवरेट फोटो है। यहाँ पे कलर्स देखो सैमसंग के S22 Ultra ने कितने ज्यादा अच्छे लिए, कितने ज्यादा अच्छे। एंड आपको पता है सबसे अच्छी बात क्या लगी मुझे इसमें, S21 FE ने भी बहुत ज्यादा भाई सुंदर कलर्स लिए। यहाँ पे जो पिंक कलर है, जो बिल्डिंग का कलर है, क्या अमेजिंग लिया। बट उसी की जगह ये रियलमी का नार्जो 108 मेगापिक्सल के फोटो में इतने ज्यादा डल कलर्स ले लिए इसने कि मुझे ये फोटो पसंद ही नहीं आई। मतलब ऐसा लग नहीं रहा है कि ये कोई 108 मेगापिक्सल का कैमरा। ये लोग मार्केटिंग जितना करते हैं ना उतना एक्चुअल में फोटो प्रोसेसिंग के ऊपर ध्यान नहीं देते। एंड इसी के साथ साथ एक और शॉकिंग चीज बताऊं, S22 Ultra को तो चलो साइड कर दिया, फोटोज को थोड़ा सा जूम किया और अब S21 FE से कंपेयर करो। FE वाले फोन में ज्यादा डिटेल मिल रही है 12 मेगापिक्सल की फोटो में, एंड ये 108 मेगापिक्सल का कैमरा वाली फोटो एक्चुअल में डिटेल दे ही नहीं पा रहा है, ब्लर है, नॉइज है। उसी की जगह भाई S21 FE देखो कितना शार्प फोटो दे रहा है। ये चीज मुझे बहुत ज्यादा अनॉय कर रही है। इतना ये लोग मार्केटिंग जो कर रहे हैं एक्चुअल में वैसा काम कर ही नहीं पा रहे। अब नेक्स्ट फोटो देखोगे S22 Ultra of course best है, चलो इसको साइड कर दिया। फिर से मैं S21 FE से ही कंपेयर कर लेता हूँ। यहाँ पे भी आप देखो जूम करने के बाद डिटेल्स आपको S21 FE में बेटर मिलेगी। यस, दोनों में हल्का फुल्का फ्लेयर है, थोड़ा सा S21 FE में फ्लेयर ज्यादा है, बट फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है डिटेल्स S21 FE ही ज्यादा दे रहा है। अब आप मुझे बोलेंगे भाई S21 FE तो तीस हजार चालीस हजार का फोन था, बट मैं यहाँ पे ये प्राइसिंग की बात नहीं कर रहा हूँ। ये जो गेम चल रहा है भाई 100 मेगापिक्सल पंद्रह हजार के फोन में, बीस हजार के फोन में, एंड पब्लिक को ऐसा लग रहा है 100 मेगापिक्सल का फोन है भाई ले लेते हैं इसको, अच्छा कैमरा होगा। ये जो स्कैम है ये एक बहुत बड़ा ट्रैप है, इससे आपको बचाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब थोड़ा सा नाइट मोड में फोटोज ले ली, S22 Ultra तो एकदम अमेजिंग फोटो लिया, फिर से चलो साइड कर देते हैं। S21 FE के सामने फिर से नार्जो को लेके आया, नार्जो के कलर्स पूरे फीके पड़ गए, डिटेल्स की कमी पड़ गई, यहाँ पे एक्चुअल में नॉइस काफी ज्यादा दिख रही है। ये भी पूरी 100 मेगापिक्सल की ही फोटोज है। S21 FE 12 megapixel पे मैं ये हमेशा बता रहा हूँ, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि उसने इतनी अच्छी फोटोज ली है। यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है भाई डेफिनेटली नाइट मोड में भी रियलमी ने कोई खास काम नहीं किया है, कलर्स को फीका रख दिया है, कलर्स के ऊपर प्रोसेसिंग नहीं कर पाए प्रॉपरली, जिसके कारण प्रॉपर कलर्स को सैचुरेट नहीं कर पाए। सैमसंग कभी कभी ओवर सैचुरेट करता है बट फिर भी अच्छी फोटोज आपको लाकर देता है। इसीलिए मुझे ऐसा लगा कि आप लोग को ये 50, 100, 200 मेगापिक्सल के गिमिक के पीछे नहीं पड़ना चाहिए। एक्चुअल में देखो ब्रांड ने कौन सा सेंसर यूज किया है, ये देखो कि उस सेंसर के साथ ब्रांड ने अपने सॉफ्टवेयर को कितना ज्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है, कितना अच्छा कलर प्रोसेसिंग की है, कैसे डिटेल्स मेंटेन किया है, एंड सही में 12 मेगापिक्सल में भी आपको अच्छी फोटोज मिल सकती है। अभी भी आपको 50, 100, 150, 200 जाने की जरूरत नहीं है। एक अच्छा वाला camera phone लेने से पहले आपको ये सारी चीजों के ऊपर ध्यान रखना चाहिए मेरे हिसाब से तो। और आपको अगर ऐसा वाला कंटेंट हमारे चैनल से पसंद आता है तो कमेंट करके जरूर बताना, ये एक्चुअली हमें मोटिवेट करता है और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। एंड वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। Bye bye.